गरम कर लेना है और गरम करके इसको कर लेना है ठंडा। गरम भी अपनी क्वांटिटी से रख करना है। बस इसमें धुआँ हल्का सा निकलना चाहिए, तचना नहीं चाहिए, जो कि तच जाता है बहुत ही ज़्यादा तो वो सब्ज़ी वाला टेस्ट आ जाएगा इसमें। तो गैस हल्का सा गर्म हो गया है, बस इसका कच्चापन थोड़ा सा दूर करना है। तो हल्के से झाग ऊपर आ गए हैं। कच्ची घानी का अच्छी क्वालिटी का तेल लीजिएगा, अचार आपका परफेक्ट बढ़िया बनेगा। और इस तरीके से आप इसको नमक से नहीं डालिएगा और इस तरीके से थोड़ा सा चला देंगे। तो गैस इस हल्का सा गर्म कर लिया है। तो गर्म करने के बाद अब इसको रख देंगे अलग। तो इसको मैं ठंडा कर ले रही हूँ और गर्म अचार में तेल नहीं डालना है, ठंडा करके ही डालना है। अगर गर्म तेल डालेंगे तो आपका अचार ख़राब हो जाएगा गैस। तो अब मसाला तैयार करने के लिए गैस को पहले ऑफ़ कर देंगे और मैंने लिया है एक कटोरी राई, जो मैंने दो कटोरी छोटी क्वांटिटी से ली है, तो अचार बल्कि ज़्यादा है तो तीन कटोरी मैंने इसमें डाल ली है राई। अब इसमें डालेंगे गाइस सौंफ। तो छोटी कटोरी जो मैंने नाप की ली है तो इस तरीके से तीन कटोरी राई और डेढ़ कटोरी सौंफ। तो आप इस तरीके से गैस को ऑफ़ कर दीजिएगा, तभी डालिएगा। और मैंने लिए है मेथी। मेथी की क्वांटिटी थोड़ी कम ही रखनी है, ज़्यादा रखेंगे तो अचार कड़वा जाएगा। मैंने कहा इस तरीके से जो स्टैंड बनाए, मंगाया है तो ऑनलाइन डिलीवरी से मंगाया है। इस तरीके से चाहें तो आप अपने किचन में रखिएगा। इसमें क्या रहता है कि सारे मसाले अच्छे से लग जाते हैं, आप बहुत ही जल्दी निकाल सकते हैं, ढूँढने की कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। अब इसमें डालेंगे, मैंने धनिया भी रखी है तो इसमें मैं डाल दूँगी आधी कटोरी से कम धनिया, खड़ी धनिया मसाला, इससे टेस्ट भी अच्छा आता है। तो इस तरीके से आप स्टैंड मंगाइएगा, बहुत ही बढ़िया लगता है स्टैंड। और जो भी आपको चाहिए हो तो आप इस तरीके से इसमें ले सकते हैं सारा भरने के बाद। तो गैस अब इसमें डालेंगे मैं काली मिर्च, और काली मिर्च से थोड़ा सा फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। तो काली मिर्च लौंग, लौंग की क्वांटिटी मैंने थोड़ी कम रखी है, तो इस तरीके से काली मिर्च ले लेंगे आधी कटोरी से कम, और लौंग पाँच लौंग लिए हैं, ज़्यादा नहीं लिए है। और इस तरीके से मैंने मसाले डाल दिए हैं। तो गाइस कमेंट में बताइएगा अगर आपको ये वाला स्टैंड अच्छा लगा हो तो कमेंट में बताइएगा। अगर आपको ऑनलाइन डिलीवरी चाहिए हो तो मैं डिलीवरी करने के लिए भी एड्रेस से आपको भिजवा सकती हूँ। तो इस तरीके से आप चाहे तो मंगवा लीजिएगा। तो गैस अब गैस को ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद सारे मसालों को एक कर देंगे और एक करने के बाद इसको अच्छे से गर्म कर लेंगे, हल्का सा फ्राई कर लेंगे। ज़्यादा नहीं करना है, अगर ज़्यादा करेंगे तो जल जाएगा। तो हल्का सा धुआँ निकलने लगा है और ये अच्छे से फ्राई हो गया है। तो इसको इस तरीके से धीरे धीरे चलाएंगे और चलाने के बाद अब आप देख सकते हैं कि गुलाबी हो गया है, इसका कलर चेंज हो गया है। तो इसको गैस को ऑफ़ कर देंगे। तो इस तरीके से मसाला परफेक्ट मेरा फ्राई हो गया है।
तो इस तरीके से गैस आप मसाला अचार का परफेक्ट बनाकर तैयार कर सकते हैं। सो गैस आप मेरी वीडियो कौन सी जगह से देख रहे हैं, कौन से शहर से देख रहे हैं, किस जगह से देख रहे हैं, आपको मेरी वीडियो अचार वाली रेसिपी अगर अच्छी लगी तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर आप नए हैं मेरे चैनल को देख रहे हैं तो सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। गैस को ऑफ़ कर दिया है, अब लेंगे परात और परात में डाल देंगे सारे मसाले और मसालों को कर लेंगे ठंडा। ठंडा करने के बाद मिक्सर में ग्राइंड कर लेंगे। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि मसाला मेरा ठंडा हो गया है। अब मैंने लिया है कलौंजी। कलौंजी को गैस इसमें गैस को ऑफ़ कर देना है, बस तवा गर्म है तो इसमें कलौंजी डाल देंगे, कलौंजी थोड़ी सी गर्म हो जाएगी। तो इस तरीके से मिक्सर के जार में सारे मसाले डाल दूँगी और डालने के बाद मिक्सी में ग्राइंड कर लेंगे। तो लीजिए, लगा लेती हूँ फटाफट मिक्सी और मैंने पीस लिया है। तो मसाला परफेक्ट मोटा ही पीसना है, ज़्यादा पतला महीन नहीं करना है। अचार में गाइस थोड़ा सा मोटा मसाला बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। तो दरदरा बस गैस मिक्सी को ऑन ऑफ़ ऑन ऑफ़ करना है और मसाला दो मिनट, एक सेकंड में पीस कर तैयार हो जाएगा दो मिनट में। तो इस तरीके से आप मसाला परफेक्ट पीस सकते हैं और एक परात में रख लेंगे। और जो मैंने पानी, अमिया का जो पानी निकला था नमक हल्दी का, और इसी में ही परात में मैं डाल दूँगी। इस तरीके से डालने के बाद सारे मसालों को मिक्स कर देना है और इसमें कलौंजी को मिक्सी में ग्राइंड नहीं करना है। तो इस तरीके से कलौंजी डाल देंगे। कलौंजी डालने के बाद अब मैं इसमें डालूँगी लाल मिर्च पाउडर। आप चाहें तो कश्मीरी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, मैंने उसका इस्तेमाल नहीं किया है गाइस। हींग का फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है अचार में, तो हींग अपनी क्वांटिटी से आप थोड़ी ज़्यादा ही डालिएगा। अच्छी क्वालिटी की है तो थोड़ी सी कम डालिएगा। मैं तो एम के वाली हींग इस्तेमाल करती हूँ, ये भी हींग बहुत अच्छी है, ये भी आप चाहें तो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो जो मैंने तेल गरम किया था वो ठंडा हो चुका है, वो इसमें डाल देंगे। इस तरीके से अब इसको मिक्स कर लेंगे। तो मसाला गैस परफेक्ट तैयार हो गया है अचार के लिए। तो मसाले की क्वांटिटी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं। तो मसाला चाहे तो ज़्यादा कर सकते हैं, इसी में आप थोड़ा सा और बढ़ा लीजिए, चाहे तो थोड़ा कम कर लीजिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो क्वांटिटी परफेक्ट है अचार की। अब जो मैंने अमिया जो निकाल के रखी थी वो इसमें ऐड कर दूँगी। और मैंने टर्मरिक पाउडर मैंने ऑलरेडी पहले डाल चुकी थी, अब नहीं डालना है। तो इस तरीके से इसको सारी अमियों को डाल दूँगी थोड़ा थोड़ा करके। तो इस तरीके से इसको मिक्स करते रहेंगे। और मिक्स करने के बाद इसको जार में तुरंत नहीं रखना है गाइस। अगर जार में आप तुरंत रख देंगे तो आपका अचार बिल्कुल ख़राब हो जाएगा और इसमें खुली ईयर जो होती है वो निकलने के लिए ज़रूरी है। तो इस तरीके से जब चलाएँगे और चलाने के बाद इसको दो दिन तक इसको ऐसा ही रखना है। चाहे तो आप इस स्टील के बर्तन में नहीं रखिएगा, प्लास्टिक के बर्तन में रखिएगा। जैसे प्लास्टिक का कटोरा है या प्लास्टिक का बाल्टी है तो उसमें अचार का इस ख़राब नहीं होगा। और इस तरीके से मैंने आमियों को इस तरीके से मिक्स कर देंगे। तो गैस इस तरीके से परफेक्ट अचार बनकर तैयार हो गया है। अब इसको रख देंगे दो से तीन दिन के लिए। हल्की सी इसमें धूप लगा लेंगे ताकि अचार ख़राब ना हो। अचार को गैस फिर बाद में धूप में नहीं रखना है, ज़्यादा धूप में रखेंगे तो अचार ख़राब हो जाएगा। तो मैं ले लूँगी गैस में एक जार, छोटा सा मैंने जार लिया है और फिर बाद में बड़े से जार में मैं भर के रख दूँगी। तो इस तरीके से आप चाहें तो छोटे जार में थोड़ा सा निकाल के रख लीजिएगा। कच्चा अचार गैस खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और स्वादिष्ट लगता है। आपको अचार की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। अगर मैं नए हैं मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिएगा। इस तरीके से गैस आप अचार बना सकते हैं, कच्चे आम का अचार। तो गैस इसको दो दिन के लिए ऐसा ही मैं रख दूँगी और रखने के बाद परात में नहीं रखना है, आप चाहें तो बाल्टी में डाल सकते हैं, स्टील की बाल्टी में या प्लास्टिक की बाल्टी में। इस तरीके से आप देख सकते हैं कि अचार कितना बढ़िया बना है। सारे अमियों में अच्छे से मसाला मिक्स हो गया है, कलर भी बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आया है। चाहे तो कश्मीरी मिर्च अगर डाल लें तो वही उससे भी कलर बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आता है। अब इसमें थोड़ा सा विनेगर डाल देना है। विनेगर से क्या रहता है कि अचार ख़राब नहीं होता है। और मैंने रख लिया है प्लास्टिक की बाल्टी में। अचार की क्वांटिटी थोड़ी ज़्यादा है तो गैस सबको अच्छे से मिक्स कर लिया है और मैंने प्लास्टिक की बाल्टी में इस तरीके से रख लिया है। तो दो दिन गैस हो चुके हैं। इस तरीके से गैस आप अचार को रख सकते हैं और रखने के बाद ये अपने आप ही ऑलरेडी सूख जाता है। मैंने दो दो घंटे करके इसको धूप में रखा है। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं कि तेल छोड़ दिया है अचार ने और अचार भी परफेक्ट बनकर तैयार हो गया है। तो इस तरीके से गैस आप बनाएँगे तो अचार आपका बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और आपको अचार बनाने में थोड़ा सा समय लगता है, एकदम से अचार गैस नहीं बन पाता है। तो दो से तीन दिन लगते हैं अचार बनाने में। अगर आपको साल भर रखना है तो दो से तीन दिन तक तो आपको इतना वेट करना पड़ेगा। तो ये परफेक्ट अचार बनकर तैयार हो गया है। मैंने बड़ा जार लिया है, इसको अच्छे से साफ़ कर लिया है, इसमें हल्की सी हींग डाल दी है कंटेनर में और कंटेनर में अचार को इस तरीके से भर लेंगे और अचार आपका सालों साल ख़राब होने वाला नहीं है गैस। अब इसको धूप में नहीं रखिएगा और धूप में रखेंगे तो अचार आपका ख़राब हो जाएगा। इस तरीके से सारे अचार को हमने भर लिया है। तो गैस इस तरीके से गैस आप अचार बना सकते हैं। तो गैस आपको अचार की रेसिपी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आप इस अचार को बच्चों के लंच में रखिएगा, पूड़ी के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। चाहे तो आप दाल के साथ खाइएगा। तो गैस इस तरीके से आप अगर अचार बनाएंगे तो सच मायने नहीं है, आपका अचार कभी भी ख़राब नहीं होगा। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट लगता है खाने में, बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आता है। इसमें आप चाहें तो एक चम्मच सिरका या एक चम्मच विनेगर डाल सकते हैं। तो मैंने गैस इसमें एक चम्मच विनेगर डाल दिया है, वो मैंने स्किप कर दिया है और मैं विनेगर पहले ही डाल चुकी हूँ। तो इस तरीके से गैस आपका अचार बना सकते हैं। सो गैस इस तरीके से आप अचार बनाइएगा और सालों साल रख के खाइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you. Radhe Radhe.